चलो, जब कोई वस्तु, जब कोई वस्तु कम या अधिक पर बेची जाए, जब कोई वस्तु कम या अधिक पर बेची जाए तो सबसे पहले कम और अधिक का मतलब हो गया कि दो लाभ या दो हानि। कम या अधिक अर्थात या तो लाभ होगा, जब दोनों लाभ होगा तो यहाँ पर दोनों प्रतिशत का अंतर, अंतर करना है। यदि हानि ही रहे, हानि प्रतिशत, हानि प्रतिशत, तब भी अंतर करना है। जब कोई वस्तु कम या अधिक पर बेची जाए, यदि अपोजिट रहे, एक बार लाभ और पुनः क्या हो जाए हानि, तो यहाँ प्लस चिन्ह करना है प्रतिशतों का हम लिख रहे हैं, तो वहां पर बेचा कम या अधिक पर बेची जाए तो उस वस्तु का क्रय मूल्य ज्ञात करने के लिए, क्रय मूल्य ज्ञात करने के लिए क्रय मूल्य बराबर तो अधिक फॉर्मूला लिख देते हैं, अधिक मूल्य गुना एक सौ बटे प्रतिशतों का अंतर या योग। योग कब होगा? जब अपोजिट रहे प्रतिशत, हानि हानि में अंतर, लाभ लाभ में अंतर, लाभ हानि में कौन सा चिन्ह लेना है, दोनों प्रतिशत का क्या करना है, योग। इसी फॉर्मूला पर आपका ये फॉर्मूला आपका बन रहा है। तो यहां पर एक क्या कर रहा है, लाभ हानि कि जब कोई वस्तु कम या अधिक पर बेची जाए, तो दोनों मेथड से बना रहे हैं। आपका फॉर्मूला बेसिस भी बता रहे हैं आपको। फॉर्मूला बेसिस क्या है कि इसी को हम शॉर्ट में बोलते हैं सीपी। शॉर्ट में क्या बोलते हैं, सीपी, कॉस्ट प्राइस। तो अधिक वस्तु, तो देखो सीपी बराबर अधिक वस्तु, कितना अधिक वस्तु, तीन हजार, तो तीन हजार गुना अधिक मूल्य कितना है आपका, तीन हजार। अब देखो यहां पर दस प्रतिशत की हानि और दस प्रतिशत का क्या हो रहा है, लाभ। तो दस प्रतिशत का हानि और दस प्रतिशत का लाभ। तो अब अधिक वस्तु गुना एक सौ, लाभ और हानि, लाभ और हानि का कौन सा चिन्ह आता है, प्लस। तो यहाँ दस और प्लस क्या लिखेंगे, बीस, क्या लिखेंगे, बीस। तो सीपी बराबर तीन हजार गुना एक सौ, अब बटे में दोनों को जोड़ देंगे तो कितना होगा, आप देखो एगो शून्य एगो शून्य कैंसिल, यहाँ कितने बार में, एक सौ बार में। तो अब एक सौ गुना एक सौ, तो इसका सीपी कितना निकल गया, तीन हजार रुपया। सीपी कितना निकल गया, तीन हजार रुपया। दूसरा मेथड देखो, इससे भी आसान मेथड, अब आसान मेथड क्या है कि अब लाभ हानि हो तो हमेशा सीपी हंड्रेड पर होता है, हमेशा सीपी कितना पर, हंड्रेड पर। तो हंड्रेड पर हम सीपी निकालने, दस और बीस दोनों को जोड़ेंगे, क्यों? हानि और लाभ, हानि और लाभ को जोड़ते हैं, हानि प्लस लाभ को क्या करते हैं, जोड़ते हैं। दस, दस प्लस बीस कितना हो गया, तीस प्रतिशत बराबर कितना रुपया अधिक मिल रहा है, तीन हजार। तो यहां तीन हजार रखेंगे। अब हंड्रेड पर सीपी होता है तो एक सौ प्रतिशत बराबर तीन हजार बटे में कितना और कितना पर वैल्यू निकालना है, एक सौ पर, तो एक सौ, तो एक शून्य एक शून्य कैंसिल, दोनों भाग को देंगे तो कितना बार में, तो हंड्रेड पर कितना निकल गया, तो वस्तु का, वस्तु का क्रय मूल्य कितना है, दस हजार रुपया।